हर साल 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये दिन भारत की विज्ञान में दक्षता और प्रौद्योगिकी में विकास और उपलब्धियों को दर्शाता है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस दिन के लिए शुभकामनाएं देते हुए भारत के वैज्ञानिकों पर गर्व जताया।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्नीस सौ अट्ठानवे के परमाणु परीक्षणों की वर्षगांठ पर मनाए जाने वाले राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस पर देशवासियों को बधाई दी है। राष्ट्रपति ने इस अवसर पर राष्ट्र को आत्मनिर्भर बनाने में वैज्ञानिक समुदाय के योगदान की सराहना करते हुए ट्वीट किया कि हमारे वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकीविद COVID 19 के खिलाफ वैश्विक लड़ाई के मोर्चे पर जिस तरह युद्धरत हैं, उस पर सभी देशवासियों को गर्व है। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस की शुभकामनाएं देते हुए उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने ट्वीट किया कि आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने पोखरण में सफल परमाणु परीक्षण किया। स्वदेशी विमान हंस थ्री ने उड़ान भरी थी और त्रिशूल मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। उपराष्ट्रपति ने देश के वैज्ञानिकों और इंजीनियरों से अपील की है कि वो Corona महामारी का सामना करने के लिए नए उपाय खोजें और आम लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास करें। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने ट्वीट संदेश में कहा कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस पर देश उन सभी लोगों को नमन करता है और बधाई देता है जो लोग राष्ट्र के विकास के लिए प्रौद्योगिकी का प्रयोग कर रहे हैं। हमें इस दिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में अपने वैज्ञानिकों की असाधारण उपलब्धि याद है। ये भारत के इतिहास में एक ऐतिहासिक क्षण था। इस मौके पर विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक सम्मेलन का आयोजन किया, जिसका थीम था reboot the economy through science, technology and research translation. सम्मेलन में मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि ये दिवस भारत के वैज्ञानिक खोज और तकनीकी रचनात्मकता को दर्शाता है। ग्यारह मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को सफलतापूर्वक परमाणु परीक्षण करने के बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस दिन को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। तब से भारत इस दिन को मनाता आ रहा है। Bureau report, Rajya Sabha TV.